जी CAF 04 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर 8। जी हाइब्रिड के स्टूडेंट्स, अगर मेरी आवाज़ आप तक सही तरीके से पहुंच रही है तो हाथ उठा दीजिए ताकि मुझे अंदाज़ा। शाबाश, बस ठीक है, बेहतरीन। टॉपिक हमने स्टार्ट किया हुआ था एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्या चीज़ें होना ज़रूरी हैं, हम इनको वन बाय वन स्टडी कर रहे थे। सबसे पहले हमने डिस्कस किया ऑफर एंड एक्सेप्टेंस, ठीक है, कि एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के लिए ज़रूरी है कि एक ऑफर हो और फिर उस ऑफर की एक्सेप्टेंस हो as it is. Offer condition हो सकती है, एक्सेप्टेंस को एज इट इज़ एक्सेप्ट करना पड़ता है। Offer and acceptance clear. Chapter 1 में हम इसके बारे में डिटेल स्टडी कर चुके हैं। फिर हमने स्टडी किया था कल के लेक्चर में intention to create legal relationship, कि पार्टीज के दरमियान में ये इंटेंशन होनी चाहिए कि उन्हें लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करना, यानी ये इरादा होना चाहिए कि अगर दूसरी पार्टी ने कॉन्ट्रैक्ट में अपना काम सही तरीके से नहीं किया तो हम उसके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई करेंगे, या कानूनी कार्रवाई का इरादा रखना, इसे कहते हैं intention to create legal relationship. Social contracts में normally intention to create legal relationship नहीं होती, लेकिन हो भी सकती है अगर आप एग्री कर लें। कुछ, कुछ, कुछ एक्सेप्शन सिचुएशन ऐसी हैं जिनमें हो सकती है intention to create legal relationship. और कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट्स में हमेशा intention to create legal relationship, चाहे आप लिखें चाहे आप ना लिखें, चाहे कुछ भी लिखें, intention to create legal relationship हमेशा कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट्स में होगी। फिर हमने स्टडी किया कंपिटेंस या कैपेसिटी ऑफ पार्टीज, के कौन सी पार्टीज हैं जो कि कंपिटेंट हैं कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए और कौन सी पार्टीज हैं जो कंपिटेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। यानी हर बंदा कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, कुछ लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। कौन से लोग कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते? तीन लोग, minor, person of unsound mind और पर्सन डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ। यानी माइनर अगर किसी पर्सन की एज 18 साल से कम है वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। माइनर है ना, माइनर को लॉ प्रोटेक्ट करता है। माइनर लॉ कहता है माइनर के खिलाफ आप लीगल एक्शन नहीं ले सकते, ठीक है। अच्छा, इसमें थोड़ा सा एक कंसेप्ट एक्सप्लेन करने वाला माइनर के टॉपिक में, माइनर कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए इनकम्पिटेंट है, एग्री करते हैं? यानी अगर वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट होगा वाइड। लेकिन इसमें लॉ ने एक सहूलत दी है। लॉ ने कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट माइनर अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट में पार्टी होता है, किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो ये नहीं है कि कॉन्ट्रैक्ट इज वाइड। लॉ कहता है contract is void against him, contract is void against him. यहां पे आके बात खत्म नहीं कर दी, अगर यहां पे खत्म कर दिया कॉन्ट्रैक्ट इज वाइड तो इसका मतलब है जनरल रूल बन जाता कि कॉन्ट्रैक्ट माइनर जिस पार्टी में जिस कॉन्ट्रैक्ट में पार्टी है वो कॉन्ट्रैक्ट हमेशा वाइड। लेकिन लॉ ने क्या कहा? Contract is void against him. इसका क्या मतलब है अगेंस्ट हिम का? इसका मतलब यह है कि अगर माइनर ने कोई कॉन्ट्रैक्ट किया है तो उस कॉन्ट्रैक्ट में उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया जा सकता माइनर के खिलाफ। माइनर अगर, अगर चाहे तो दूसरों के खिलाफ एक्शन ले सकता है।
अगेंस्ट हिम ही होना चाहिए। जैसे फर्ज कीजिए कि भाईजान ये मिस्टर ए माइनर है, इनके साथ कोई एग्रीमेंट हुआ, एग्रीमेंट क्या हुआ कि I will pay you rupees ten thousand, मैं इनको टेन थाउजेंड रुपीज पे करूंगा, और मैंने ये माइनर है, मैंने एग्रीमेंट किया माइनर के साथ। अगर आपने दो हरफी बात करनी हो इस एग्रीमेंट का स्टेटस क्या आप कहेंगे वॉइड है, क्योंकि माइनर इनकम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट है। लेकिन फिर मजीद आपने एक्सप्लेनेशन फर्दर इसमें ऐड करनी है कि contract is void against minor. इसका मतलब क्या हुआ कि इस कॉन्ट्रैक्ट में बताइए माइनर ने पैसे लेने हैं कि देने हैं? लेने हैं। तो माइनर मेरे खिलाफ एक्शन ले सकता है, मैं माइनर के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकता। यानी ये एग्रीमेंट अगर माइनर कोर्ट में ले जाए, कोर्ट कहेगा ठीक है माइनर ने बिल्कुल ठीक है, माइनर को पैसे दो। लेकिन इनवर्स रिवर्स सिचुएशन, अगर माइनर ने मुझे दस हजार देना हो तो अब ये एग्रीमेंट वॉइड है, मैं माइनर के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकता। मैं कोर्ट में जाके कहूंगा ना इस माइनर से मुझे दस हजार रुपया दिलाया जाए, कोर्ट कहेगा no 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 no, contract with minor is void against him, क्योंकि माइनर इनकम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट है। क्लियर हुई ये बात? यानी लॉ ने ये नहीं कहा माइनर को ना फेवरेबल पोजीशन में रखा है कि अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट में इसमें कुछ लेना हो ना तो वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, लेकिन अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट में इसमें कुछ देना हो वो वाइड है। Contract is void against him. ये बात समझ आई? यानी दो हरफी बात नहीं आपने करनी, बेहतर है कंप्लीट पिक्चर दें। अगर दो हरफी बात करें तो वो क्या होगा कि माइनर अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट वाइड है, लेकिन अगर कंप्लीट कंसेप्ट क्या है कि अगर उस कॉन्ट्रैक्ट में माइनर ने कुछ लेना है ना तो फिर वैलिड है, लेकिन अगर माइनर ने कुछ देना है अगेंस्ट हिम फिर ये कॉन्ट्रैक्ट वाइड है। भाई ये बात समझ आई माइनर की? आगे चलते हैं।
सर सर अगर माइनर खुद को कॉम्पिटेंट शो करवा के किसी कोई कॉन्ट्रैक्ट कर ले, वो बंदा उसको कॉम्पिटेंट समझे, फिर क्या होना?
हाँ, ये हमारा एक केस था, उसने पास्ट में क्वेश्चन पूछा। एक माइनर था, माइनर कौन होता है जिसकी उम्र अठारह साल तक, सोलह साल एज थी, लेकिन वो एक्सरसाइज वगैरह करता था, दिखने में बीस साल का लगता था। उसने जाके एक बंदे से कहा मैं बीस, बीस साल का हूँ, मेरे साथ एग्रीमेंट, मुझे उधार दे दे। उस बंदे ने उधार दे दिया। बाद में माइनर ने कहा नहीं मैं तो माइनर हूँ। कोर्ट ने क्या फैसला दिया? कोर्ट ने कहा भाई माइनर तो माइनर है, वो अगर झूठ बोले ना फिर भी माइनर है, क्योंकि माइनर को अपने अच्छे बुरे भले की समझ नहीं होती, इसलिए हम माइनर के खिलाफ कोई केस नहीं, अ, अ, करवा रहे। आपको चाहिए था माइनर से पूछते शनाख्ती कार्ड की तरह तुम्हारा, अगर शनाख्ती कार्ड उसका होता तो फिर आप उसको लोन देते, आपने सिर्फ उसकी बात में एतबार किया, वो तो माइनर है, ठीक है, हम उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं। Similar person of unsound mind का रूल है, ठीक है। बेसिक रूल क्या है कि अगर अनसाउंड माइंड किसी के साथ एग्रीमेंट करेगा वो वाइड है, लेकिन लॉ कहता है अगर उस एग्रीमेंट में अनसाउंड माइंड को कोई बेनिफिट हो रहा हो हम उसको इन्फोर्स करवा लेंगे, लेकिन अगर अनसाउंड माइंड का कोई नुकसान हो रहा हो यानी अगेंस्ट हिम हो, उसमें कुछ एग्रीमेंट में कुछ देना हो तो फिर ये वाइड होगा। यानी माइनर और अनसाउंड माइंड दोनों को लॉ फेवरेबल पोजीशन में कहता है अगर कॉन्ट्रैक्ट में इन्होंने कुछ लेना है तो वो इनको मिलेगा, कॉन्ट्रैक्ट में कुछ देना है तो वो वाइड है। और ज्यादातर एग्जाम में इन दोनों में से ज्यादातर क्वेश्चन माइनर के पूछता है।
ये क्लियर हुआ कि जी।
सर अगर वो एग्रीमेंट करता है जब वो माइनर था, लेकिन अगर दूसरा बंदा कोर्ट में जाता है जब वो 19 इयर्स का 18 प्लस हो जाता है, तो फिर क्या होगा?
ये आपने कहानी में से ट्विस्ट उठाया। अगर वो माइनर है, 16 साल की उम्र में माइनर ने कॉन्ट्रैक्ट किया, माइनर ने कुछ पैसे देने थे, कॉन्ट्रैक्ट वाइड है, वाइड है, क्या 19 साल में जाके कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा? याद रखिए, ऐसा तो कभी हो सकता है कि एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बाद में वाइड हो जाए, हो सकता है ऐसा?
सर वैलिड कंटेंट बाद में वैलिड कंटेंट बाद में वाइड हो जाएगा।
भाई कौन कह रहा है हो सकता है ऐसा? क्या ऐसा हो सकता है कि एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बाद में वाइड हो जाए? Explain with the help of an example. हाँ, डिस्ट्रॉय हो गया, कोई चीज है इलीगल हो गया बाद में, बिल्कुल ऐसे ऐसे हो सकता है, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि कोई वाइड कॉन्ट्रैक्ट था बाद में वैलिड हो गया। तो 16 साल की उम्र में जो एग्रीमेंट किया माइनर ने वो वाइड था, वो 19 साल की उम्र में भी वाइड रहेगा, वो 25 साल की उम्र में भी वाइड रहेगा। क्लियर हुई है बात? अब, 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 अब मैं सवाल पूछूं, 16 साल की उम्र में माइनर ने एक बंदे से 10,000 रुपया लिए, एग्रीमेंट कर लिया, एग्रीमेंट वैलिड है कि वाइड? वाइड, शाबाश। अब सुने, 16 साल की उम्र में माइनर ने एक बंदे से 10,000 रुपये लिए, ठीक है, एग्रीमेंट नहीं किया। जब माइनर 19 साल का हो गया तब एग्रीमेंट किया, अब एग्रीमेंट वैलिड है कि नहीं? पैसे 16 साल की उम्र में दिए, एग्रीमेंट 19 साल की उम्र में किया, वैलिड है कि नहीं?
लेकिन एग्रीमेंट
अब वैलिड है, क्योंकि अब वो माइनर नहीं है, अब माइनर नहीं। जी
सर जब उसने उससे पैसे मांगे उसने दे दिए तो कॉन्ट्रैक्ट हो नहीं गया।
नहीं, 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 कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न फॉर्म में नहीं हुआ ना, रिटर्न फॉर्म में उसने उसे कॉन्ट्रैक्ट किया, 16 साल की उम्र में पैसे दे दिए, जबानी कलामी उसने कह दिया होगा मुझे पैसे दे देना, लेकिन ये इन्फोर्सेबल बाय लॉ नहीं है। 19 साल की उम्र में जाके उसने रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट कर लिया या दोबारा कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, यूं कह ले, तो 19 साल की उम्र में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ ना वो वैलिड है।
सर लेकिन आपने कहा था ओरल कॉन्ट्रैक्ट की भी वैलिडिटी इक्वल होती है।
हाँ, ओरल कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिडिटी, लेकिन जो एग्रीमेंट, अगर ओरल कॉन्ट्रैक्ट हम ये कह दें भाईजान जबानी कलामी से, भाईजान इसकी भाई जाके ठुकाई करना है, ये क्लास में सो रहा होता है, इसको छोड़ना ना, ये ओरल कॉन्ट्रैक्ट है, क्या ये वैलिड है?
नहीं सर नहीं।
वैलिड है? नहीं वैलिड है। देखें, अगर नेचर ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट ऐसी है कि वो वैलिड है तो फिर ओरल और रिटन दोनों वैलिड होंगे। मैंने जनरल नहीं कहा था कि ओरल हर तरह का कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होता, हर तरह का कॉन्ट्रैक्ट और रिटन भी वैलिड नहीं होता,
लव
ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट ओरल या रिटन दोनों तरह से हो सकते हैं, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट लॉ ने मना किया मैं कि एग्रीमेंट आप नहीं कर सकते, आप किसी की जान माल इज्जत को नुकसान पहुंचाने का एग्रीमेंट नहीं कर सकते, तो वो चाहे रिटन करे चाहे ओरल करे, वो वाइड होगा। क्लियर हो ये बात? माइनर बात समझ आ गई? अनसाउंड माइंड बात समझ आ गई, जो अपने होशो हवास में नहीं है। ये दो तरह के लोग हो सकते हैं इसमें, एक परमानेंट पागल,
और एक वो
एक वक्ती पागल, जो कुछ कुछ
सर अगर एक पर्सन माइंड मतलब वो वक्ती जैसे आपने कहा वक्ती पागल है, जब उसने कॉन्टैक्ट किया तब उसके ऊपर मतलब वो अनसाउंड नहीं था, मतलब वो बिल्कुल ठीक था, लेकिन वो बाद में ये कोर्ट में जाके ये क्लेम कर सकता है कि तब मैं अनसाउंड।
वो ठीक था, ठीक है, ये इसके बारे में पढ़ेंगे हम। होता यही है कि बाज़ औक़ात कुछ लोग जो कभी साउंड माइंड कभी अनसाउंड माइंड होते हैं ना, ये, अ, कोर्ट में जाके ये कह सकते हैं कि सर जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो मैं अनसाउंड माइंड था। उस वक्त क्या करना है, साबित करना होता है उनको, लेकिन साबित कैसे करना है, किसने करना है, वो हम उस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपको रूल बता रहा हूँ कि अगर जिस वक्त कॉन्ट्रैक्ट हुआ उस वक्त तो बंदा साउंड माइंड का है तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, और जिस वक्त कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो बंदा अनसाउंड माइंड का है तो कॉन्ट्रैक्ट क्या है, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है। ये बात समझ आ गई। पर्सन डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ, आपको एक एग्जाम्पल बताई थी कैदी की। आगे चलते हैं। फ्री कंसेंट, कंसेंट फ्री होनी चाहिए, कंसेंट फ्री होनी चाहिए, ठीक है। अगर फ्री कंसेंट है कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, फ्री कंसेंट नहीं है कॉन्ट्रैक्ट वाइडेबल है at the option of aggrieved aggrieved party कौन है? जिसके, जिसकी कंसेंट फ्री नहीं थी, जिसके साथ जोर जबरदस्ती करके फोर्सफुली उससे रजामंदी ली गई, ठीक है। किसी बेवा खातून को उसके बच्चों के कत्ल करने की धमकी दे के एक कागजात पे साइन करवाए जाए और प्रॉपर्टी ट्रांसफर भी हो जाए, क्या ये ट्रांजैक्शन बाद में रिवर्स हो सकती है? या किसकी ऑप्शन पे? उस बेवा की ऑप्शन पे, ठीक है, वो चौधरी साहब की ऑप्शन पे नहीं। एट दिया वाइड, वाइडेबल का मतलब समझ आ रहा है ना?
जी सर कि वो मतलब दो ऑप्शन
आ, उसके पास दोनों ऑप्शन है, चाहे तो उसे ओके करवाए, अप्रूव करवा ले, चाहे उसको रिसेंड करवाए, कैंसिल करवा ले। वाइडेबल पे मुझे परेशानी है, ये आपको समझ आ गया तो बहुत अच्छा है। ये वाइडेबल का मतलब समझ आ गया ना?
Yes sir.
Okay. Consideration something होना जरूरी है, एडिक्वेट होना जरूरी नहीं है। अगर कंसिडरेशन बिल्कुल ही नहीं है, एग्रीमेंट वाइड। कंसिडरेशन है लेकिन थोड़ी है, एग्रीमेंट वैलिड है, ठीक है। ये हमने कल कंसेप्ट पढ़ा था ना, कंसिडरेशन है ही नहीं तो वाइड, इसको हम कहते हैं रूल है no consideration no contract. No consideration, consideration है ही नहीं, एग्रीमेंट वॉइड है, कंसिडरेशन है लेकिन थोड़ी है, ठीक है। वो कहता है inadequate consideration is a valid consideration. आगे चले, कंसिडरेशन क्लियर हो गया। आगे पॉसिबिलिटी, ये तो हमने कल भी पढ़ लिए थे, अब बढ़ते हैं आज। आज पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, आपने ऐसा काम करना है, एग्रीमेंट ऐसे काम का होना चाहिए जो परफॉर्म करना, अगर इम्पॉसिबल है तो वो वाइड होगा। आपको मैं एग्रीमेंट हुआ दस हजार रुपये दूंगा, उड़ के दिखाएं, आप उड़ के दिखाएं, ये एग्रीमेंट क्या है? वाइड। अगर ये एग्रीमेंट मुझसे कर लेते हैं यार फिर नहीं उड़ते, कोर्ट में जाके जज को कह सकता हूँ जज साहब इसको उड़ाएं, इसने एग्रीमेंट किया था, नहीं कर सकता मैं, ये एग्रीमेंट वाइड है। आप इसी तरह कोई और एग्जाम्पल दे सकते हैं इम्पॉसिबल क्या?
जैसा कि मैयत पड़ी हुई है।
कोई बंदा मरा हुआ है, एग्रीमेंट हो जाए इसको जिंदा कर देगा, ठीक है, ये एग्रीमेंट वॉइड है, इम्पॉसिबल है ना कि बंदा कहे कि मैं पाँच सौ किलोमीटर फी घंटा की स्पीड से दौड़ के दिखाता हूँ, एग्रीमेंट वॉइड है। कोई कहे कि मैं throughout the career first attempt में से ये कर लूंगा, अच्छा ये पॉसिबल, हाँ ये एग्रीमेंट वैलिड है। और अगर आपने एग्रीमेंट कर लिया और फिर ना ना किया फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो फिर जो एग्रीमेंट में पेनल्टी था ये आपको देनी पड़ेगी। करते हैं वादा? चलिए आगे चलते हैं। पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, नहीं लिखवाने की जरूरत नहीं है, oral agreement is equally valid. इतने गवाह बैठे हैं, वो करेंगे थोड़े, हाँ रिकॉर्डिंग भी हो रही है बिल्कुल। पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, इसका जी जी दोबारा पूछिएगा क्वेश्चन।
सर अनसर्टेनिटी है लाइक अगर आपने कहा कि फर्स्ट
ये अनसर्टेनिटी नहीं, नहीं अनसर्टेनिटी नहीं है, ये इन्होंने वादा कर लिया है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में पास करेंगे, इसमें अनसर्टेनिटी तो नहीं है, ठीक है। अनसर्टेनिटी तो यूँ होती कि अगर मैं इनसे कहता आ, आप में से जो फर्स्ट अटेम्प्टर है उसको मैं अपनी कंपनी में जॉब दूंगा और इतनी तनख्वाह दूंगा कि वो खुश हो जाएगा, खुश हो जाए, ये अनसर्टन क्यों? इसमें सर्टन नहीं है। क्या चीज सर्टन नहीं है? अमाउंट सैलरी की सर्टन नहीं है, अमाउंट सैलरी की सर्टन नहीं है, ठीक है। प्रॉपर्टी डीलर से कहा हमें कोई अच्छा सा घर दिखाए, उसने कहा सर दो करोड़ लगेंगे, ऐसा घर दिखाऊंगा कि जन्नत जैसा मजा आएगा आपको, जन्नत जैसा घर है, हैं? अब ये जन्नत जैसा घर ये क्या है? ये uncertainty, uncertainty. Consideration and object must be lawful का मतलब क्या है? इलीगल, जिसको लॉ मना करता हो वो ना हो। एक है लॉफुल, एक टर्म होती है अनलॉफुल। अनलॉफुल क्या है? वो एक्ट जिसको लॉ मना करता हो, ठीक है। समटाइम उसकी सजा होती है, समटाइम उसकी सजा नहीं होती, ठीक है। वैसे तकरीबन हर जो लॉ जिस चीज़ को मना करता है ना, लॉ ने साथ में ये भी लिखा होता है कि अगर आप ये काम करेंगे तो उसकी सजा भी, लेकिन हो सकता है समटाइम कुछ एक्ट ऐसे हों जिनकी, लेकिन लॉ जिसको भी मना करता है, जिसको भी मना करता है वो क्या है? अनलॉ। जैसे criminal activities, law criminal activities को मना करता है ना, क्रिमिनल एक्टिविटीज जितनी भी हैं अनलॉफुल हैं। ये भाईजान एग्रीमेंट कर लें कि जी इनसे सुपारी ली और कहा उसको फुड़का देंगे। अब इन्होंने सुपारी ले ली लेकिन फुड़का नहीं रहे, उन्हीं के साथ बैठ के अफ्तारी में अय्याशी कर। इन्होंने कहा भाईजान तुझे मैंने पैसे दिए थे उसे फुड़काने के, तो उसे अफ्तार, वो कहा नहीं मैंने एग्रीमेंट पूरा नहीं करना। क्या ये भाईजान कोर्ट में जाके ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का केस कर सकते हैं? क्या कोर्ट को ये कह सकते हैं सर इसके हाथों बंदा मरवाए वो वाला, इसने एग्रीमेंट किया था? नहीं, ये तो दूर की बात है। ये कोर्ट को जाके ये भी, अच्छा नॉर्मल एग्रीमेंट का रूल पता क्या होता है कि अगर एग्रीमेंट पूरा ना ना करे पार्टी तो उसे एडवांस वगैरह वापस करना पड़ता है, नॉर्मल एग्रीमेंट का रूल है। लेकिन जो अनलॉफुल एग्रीमेंट है ना, इलीगल, इनमें एडवांस भी वापस नहीं होता। इसको कहते होते हैं restoration of benefits. Criminal agreements में, अनलॉफुल एग्रीमेंट्स में रिस्टोरेशन ऑफ बेनिफिट्स भी नहीं होगी। ये अगर जज को जाके कहेंगे जज साहब चले मैंने इनको एक लाख दिया था सुपारी उसकी, ये नहीं उसको मारा, चलो ठीक है मुझे एक लाख रुपया तो वापस दिलवाएं। वो कहेगा एक लाख रुपए की बात बाद में होगी, पहले आओ, तुमने उसे कहा क्यों था उसे मारा, आ जाओ। तो री-, तो एग्रीमेंट वाइड, अनलॉफुल एग्रीमेंट्स वाइड है, क्राइम करने के एग्रीमेंट वाइड। अगर एक बंदा एग्रीमेंट करता है दूसरे के साथ उसकी जान माल इज्जत को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो वो एग्रीमेंट क्या है? अनलॉफुल वाइड।
फिर सर्टेनिटी, एग्रीमेंट को सर्टन होना चाहिए। अगर एग्रीमेंट अनसर्टन है तो वो वॉइड है। अब सर्टेनिटी की मैंने आपको एक एग्जांपल दी, सैलरी जिसमें अनसर्टन थी,
घर का जो
घर वाली एग्जांपल अनसर्टन थी। एक आदमी के पास दो गाड़ियाँ ब्लैक और व्हाइट, उसने एग्रीमेंट किया किसी दूसरे के साथ कि मैं तुम्हें अपनी गाड़ी पाँच लाख में बेचता हूँ। सर्टन है कि अनसर्टन? क्यों अनसर्टन है? बताया नहीं कौन सी गाड़ी। लेकिन अगर उसके पास सिर्फ एक ही गाड़ी हो, अच्छा बताया फिर भी नहीं कि व्हाइट के ब्लैक, लेकिन चूंकि है ही एक, तो इसका मतलब एग्रीमेंट भी उसी एक गाड़ी का हो रहा है। सर्टेनिटी क्लियर हुए? ठीक है। रिक्शे वाले, आपने रिक्शा करना है, रिक्शे वाले मेरे घर चलोगे तो बिल्कुल चलेंगे, किराया कितना? और सर जो भी मुनासिब होगा किराया दे दीजिएगा। आप रिक्शे में बैठ के वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हुआ, आपको करना चाहिए था। या तो आप बिल्कुल भी ना, वैसे यहाँ पे लॉ ये कहता है कि हम अगर बिल्कुल भी आप तय ना, ना करते, बिल्कुल भी तय ना करते तो फिर रीजनेबल प्राइस हम इसको अलाउ करवाते हैं। लेकिन अगर, अगर आप उनसे ये कहते हैं ना कि, अ, ये जो भी मुनासिब होगा वो आप पैसे दे दीजिएगा, तो ये अनसर्टेनिटी की तरफ जा सकता है। इसलिए ऐसे एग्रीमेंट्स को अवॉइड करना है आपने, ठीक है।
रीजनेबल का मतलब ये है कि
हाँ, रीजनेबल का मतलब, लेकिन वो अगर तय नहीं किया फिर ला रीजनेबल, अगर आपने तय किया लेकिन उसमें अनसर्टेनिटी का क्लियर नहीं लिखा तो फिर वो हमारे एग्रीमेंट को वॉइड कर सकता है। या फर्ज कीजिए, चलिए इस एग्जाम्पल को थोड़ा चेंज कर लेते हैं। आपने रिक्शा वाले पूछा, रिक्शा से पूछा भाई, आ, घर जाना है चलोगे? उन्होंने कहा बिल्कुल चलेंगे। कितने पैसे? उन्होंने कहा पाँच सौ दे दें या छः सौ दे दीजिएगा, पाँच सौ दे दें या छः सौ दे दीजिएगा। अब ये अनसर्टन है, क्यों? प्राइस हट, पाँच सौ ना छः सौ, ठीक है, तो ये प्रॉब्लम हो जाएगी। लॉ इसे कहता है कि ये एग्रीमेंट वॉइड है। फिर not expressly declared as void, ये सर्टेनिटी क्लियर हो गया ना। एग्रीमेंट की सारी टर्म्स एंड कंडीशन सर्टन होनी चाहिए। हाँ, कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें लॉ अपनी तरफ से ऐड कर देता है रीजनेबल टर्म्स, लेकिन बेसिक रूल क्या है, जब कभी आप कॉन्ट्रैक्ट करें जो उसकी मेजर टर्म्स हैं, गाड़ी खरीद रहे हैं कौन सी वाली खरीद रहे हैं, प्लॉट खरीद रहे हैं किस जगह वाला खरीद रहे हैं, ठीक है, कितने अमाउंट में खरीद रहे हैं, सारी terms and condition certain clearly agreed होनी चाहिए। और ये बड़ा अच्छा असूल है एग्रीमेंट का, clear terms and condition agree. Not expressly declared as void, agreement ऐसा नहीं होना चाहिए जिसे लॉ ने क्लियरली वॉइड किया हुआ है, क्लियरली वॉइड किया हुआ है। For example agreement in restraint of marriage, agreement in, अच्छा दो, दो एग्रीमेंट, एक होता है एक एग्रीमेंट टू मैरी, एक होता है agreement in restraint of marriage. Restraint का मतलब पाबंदी लगा दी जाए। Agreement in restraint of marriage का मतलब है ये एग्री करना किसी बंदे के साथ कि वो कभी शादी नहीं करेगा, और एक है एग्रीमेंट टू मैरी, एग्री करना किसी बंदे के साथ कि वो इसी बंदे से शादी करेगा। एग्रीमेंट टू मैरी इनफोर्सेबल है, Agreement in state of marriage enforceable नहीं है। बेटा अठारह साल का हुआ, बाप ने बुला लिया, उसने कहा हमारी खानदानी परंपरा है, क्या कि वचन देना होता है जब भी कोई बच्चा अठारह साल की उम्र का पहुंचे। मेरे दादा जान ने मेरे बाप से ये वादा लिया था क्या कि कभी शादी नहीं करोगे। मेरे बाप ने मेरे से एग्रीमेंट किया था कभी शादी नहीं करनी, मैं तुम्हारे साथ एग्रीमेंट करूंगा, वादा करो कभी शादी नहीं करोगे। उन्होंने कहा ठीक है सर, खानदानी परंपरा है तो हम भी उसमें चले। हाँ हाँ, इसीलिए बेटा कैसे है, क्योंकि ये agreement state of marriage void है। बाद में किसी वकील से मशवरा कर लें, एग्रीमेंट वाइड है, एग्रीमेंट कर लें, करने में कोई हर्ज नहीं है, बाप मरते बाप की आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दें, लेकिन इसकी लीगल हैसियत कोई नहीं है। तो एग्रीमेंट इन स्टेट ऑफ मैरिज ये वाइड होते हैं, लेकिन याद रखें एग्रीमेंट टू मैरी वाइड नहीं है, एग्रीमेंट टू मैरी वैलिड है, agreement to agreement state of marriage. और बल्कि इसके बारे में तो है, अब हमारे सिलेबस में नहीं है, लॉ ये कहता है अगर ए-, दो एग्रीमेंट ऐसे थे जिनमें लॉ मिसाली सजा देता था, मिसाली सजा, इबरतनाक सजा। एक अगर बैंक में पैसे जमा करवाए और बैंक आपको पैसे वापस करने से इनकार कर दे तब, और दूसरा जब मिस्टर ए बी के साथ प्रॉमिस टू मैरी करे और फिर इसको पूरा ना करे। ये दो एग्रीमेंट्स कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ऐसे हैं जिनमें लॉ मिसाली सजा देता था। तो एग्रीमेंट टू मैरी जो है सजा क्या, ये, ये अब आगे लीगल सजा इसमें ये लिखी हुई थी, ये डिपेंड करता है कि दूसरे बंदे को कितनी जहनी अजियत पहुंची, उसके लिहाज से एग्री किया जाएगा। ठीक है, बहरहाल मैं एग्रीमेंट ये समझ आ गया ना, एक है एग्रीमेंट टू मैरी वो वैलिड है, और एग्रीमेंट इन स्टेट ऑफ मैरिज ये वॉइड है। इसी तरह agreement in state of trade, law असल में कहता है कि भाईजान ये जो चीजें हैं ना, ये, ये हर बंदे का बुनियादी हक है। मैरिज हर बंदे का बुनियादी हक है, ट्रेड करना, कोई भी लॉफुल प्रोफेशन अडॉप्ट करना हर बंदे का बुनियादी हक है। किसी के खिलाफ लीगल प्रोसीडिंग्स स्टार्ट करना, कानून की मदद लेना हर बंदे का बुनियादी हक। अगर आप एग्रीमेंट कर भी लेते हैं ना कि ये काम नहीं करेंगे, स्टिल आप कर सकते हैं। जिस तरह एग्रीमेंट स्टेट ऑफ मैरिज है, एग्जैक्टली उसी तरह एग्रीमेंट स्टेट ऑफ ट्रेड है। इनके साथ वादा कर लेता, भाईजान वादा करो चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे ना तो चाहे जो मर्जी कर लो, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद रिक्शा चला लेना, कभी टीचर, ये मेरा इसके साथ एग्रीमेंट अगर हो जाता है फर्ज कीजिए, और ये चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद क्या टीचर बन सकते हैं कि नहीं? क्योंकि इनका राइट है कोई भी लॉफुल प्रोफेशन अडॉप्ट कर। ट्रेड से मुराद सिर्फ ये नहीं सेल परचेज, कोई भी लॉफुल प्रोफेशन, सर्विस भी, लॉयर बनना भी ट्रेड में आ जाएगा, कर सकते हैं। मेरे फर्ज कीजिए हमारी दुकान है कि मार्केट में दुकान नहीं चल रही, साथ वाले की दुकान ज़्यादा चल रही है, हमने उसके साथ एग्रीमेंट किया, भाईजान आप ऐसा करो, आप इस जगह पे बिजनेस ना करो, अपना बिजनेस उठा के किसी दूसरी जगह ले जाओ, हम आपको दस लाख रुपए देंगे। उसने दस लाख रुपए दिए और बाद में फिर वापस आ गया। क्या हम उसे मना कर सकते हैं यहाँ पे ना आए? जो एग्रीमेंट किया हुआ था हमने वो क्या था? वॉइड, क्योंकि वो एग्रीमेंट स्टेट ऑफ ट्रेड था। भाई बात समझ आई?
चल, अच्छा मैं जो एग्जांपल दे रहा हूँ ना, बाज़ औक़ात उनके आगे चल के कोई एक्सेप्शन निकलेगी तो आपने परेशान नहीं होना उस पर। मेन कंसेप्ट समझ आ रहा है। Agreement in state of marriage void, agreement in state of trade void, agreement in state of legal proceeding. हम दोनों का एग्रीमेंट हुआ, मैं मोबाइल बनाने वाली कंपनी में इसको मोबाइल बेचा, ये मोबाइल कस्टमर है, हमारा एग्रीमेंट हुआ क्या, मोबाइल में चाहे जो मर्जी हो जाए ये कभी मेरे खिलाफ लीगल एक्शन नहीं ले सकते, मोबाइल में जो मर्जी मसले आ जाए लीगल एक्शन नहीं ले सकते। क्या ये एग्रीमेंट वैलिड है? वॉइड है। क्या ये स्टिल मेरे खिलाफ एक्शन ले सकते हैं एग्री करने के बाद भी? यस, ये एक्शन ले सकते हैं। जी जी।
Sir not expressly declare as void ऊपर लिखा हुआ है सर, तो ये वाइड होंगे ना sir, not expressly declare as void का मतलब
Not expressly declared as void का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट ऐसा होना चाहिए जो लॉ ने वाइड नहीं किया हुआ। ये एग्जाम्पल है उन कॉन्ट्रैक्ट्स की जो लॉ ने वॉइड किए हुए हैं। Agreement in state of marriage is void, agreement in state of trade is void, agreement in state of legal proceeding is void. जो इन रिस्ट्रेंट वाली बात है ना, वो चूंकि कॉमन थी, हमने टाइम बचाने के लिए उसको नहीं लिखा, ठीक है। इ-, इ-, इसमें हर एक के साथ है in restraint, in restraint, in restraint, कोई बात नहीं, लिख लें, एडिशनल कंसेप्ट है, लिख लें, काम आएगा। पढ़ना तो आगे जरूर है कहीं ना कहीं, ठीक है, यहाँ पे नहीं है तो लिख लें।
स्पेसिफिक पर्सन से ही करनी है, उसके अलावा किसी नहीं करनी, वो वैलिड होगा या वॉइड?
ए, ए, सेठ साहब ने कहा अपने बेटे से, मैं अपनी सारी जायदाद तुम्हें तब दूंगा जब तुम मेरे भाई की बेटी से शादी करोगे। वो एग्री कर लेता है, वो एग्री, एग्रीमेंट वैलिड है कि वाइड है? वैलिड, क्योंकि एग्रीमेंट टू मैरी है, to marry a certain person है, ठीक है, वैलिड है, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अच्छा, अब इसमें दो तीन ट्विस्ट ला रहा हूं। ट्विस्ट नंबर वन, भाई की बेटी मर गई, कॉन्ट्रैक्ट क्या हुआ? वाइड हो गया। कॉन्ट्रैक्ट क्या हुआ? वाइड हो गया।
सब्जेक्ट मैटर किसका है?
जी नहीं, उसने नहीं कहा।
सर जो वाइडेबल भी हो गया एक तरह से।
किस तरह से?
उसके बाबा ने उसे बोला कि आपको मैं फैक्ट्री दूंगा, वो बोलेगा मुझे बाय फोर्स फैक्ट्री देने के रास्ते करवा दी। वाइडेबल भी हो सकता है उसके पास।
नहीं, यानी चाहे करे चाहे ना, नहीं नहीं एग्रीमेंट कर लिया फिर तो उसे शादी करनी पड़ेगी ना, फिर तो शादी करो। बाद में ये फोर्सफुली, क्योंकि फोर्सफुली में ये नहीं है कि इंसेंटिव, जबर तो नहीं ना हो रहा उसके ऊपर, शादी में जबर की पांच एग्जाम्पल्स बताई थी।
वो जब उस पर जबर तो नहीं हो रहा, शादी हो रही है।
जबर की आप वाइडेबल आपने उठाया था कंसेप्ट, क्या थी वो? जब वो कौन सी पांच सिचुएशन है जिनमें फ्री कंसेंट नहीं होती? हमने देखेंगे उसमें फैक्ट्री आती है कि नहीं आती, बताएं जरा। पांच सिचुएशन कौन सी थी? नहीं याद, फैक्ट्री याद है वो नहीं याद।
Coercion, undue influence, misrepresentation, fraud, mistake. शाबाश, ठीक है। अच्छा ये तीनों समझ आ गए। वेजरिंग एग्रीमेंट, वेजरिंग क्या है? जुआ। हाँ जुआ किसी का ना हुआ, ये वो जुआ। वेजरिंग, अगर आप जुए का एग्रीमेंट करते हैं तो वो एग्रीमेंट वाइड है। आपने कभी मैच अगर हो रहे हो पीएसएल के या दूसरे, तो आपने अखबार में खबर पढ़ी होगी, पुलिस ने छापा मारकर जुआरियों को जुए की रकम समेत गिरफ्तार कर लिया। वो जुआ, वो जुआ, ये, ये है वेजरिंग। पाकिस्तान जीता तो मैं तुम्हें इतने पैसे दूंगा, अगर ऑस्ट्रेलिया जीता तो तुम मुझे इतने पैसे देना। जुआ। आज बारिश हुई तो मैं तुम्हें पैसे दूंगा, नहीं बारिश हुई तो तुम मुझे पैसे देना। वेजरिंग एग्रीमेंट, ये है जुए। वेजरिंग एग्रीमेंट क्या है? वाइड, इलीगल है, वाइड है। और इलीगल एग्रीमेंट जो है इलीगल, जिनको लॉ, इलीगल के लिए एक वर्ड अनलॉफुल भी यूज होता है। तो जो अनलॉफुल एग्रीमेंट, ये वैसे ऊपर कवर हो गया, यहाँ पे दोबारा लिखने की जरूरत नहीं थी कि जो इलीगल या अनलॉफुल एग्रीमेंट्स होंगे वो क्या है? वाइड है।
लेकिन सर वेजरिंग और इलीगल को not expressly declared as void में क्यों लिखा हुआ है? ये तो वॉइड है ना।
हाँ ये वाइड है, ये क्लियरली लॉ ने कह दिया ना वाइड है, इलीगल।
लेकिन ये हेडिंग के तो
अकॉर्डिंग
हाँ डुप्लीकेशन, मैं तो खुद कह रहा हूँ डुप्लीकेशन, मैं किसी बात से सहमत हूँ। ये इधर आ गया था तो इधर नहीं आना चाहिए था, ये यही आपका बेटा बिल्कुल ठीक है। ये ले, ये ले वेजरिंग तो चले अच्छी एग्जांपल है, वेजरिंग सही है। राइटिंग एंड रजिस्ट्रेशन, इसमें अगर कोई कंसेप्ट ऐसा है जो किताब में नहीं लिखा हुआ ना तो लिख लीजिए। असल में एक इससे पहले आई कैब की बुक होती थी, वो है लंबी कहानी में नहीं जाता, सिर्फ इतना बताता हूँ। मेरे ज़ाती ख्याल में वो ज़्यादा बेहतर थी, उसमें ज़्यादा अच्छे तरीके से कंसेप्ट और कंसेप्ट भी ज़्यादा थे, तो उसमें ये चीज़ें भी शामिल। अच्छा ये चीज़ें अभी भी शामिल हैं, लेकिन आगे चल के यूज़ होंगी, यहाँ पे शामिल नहीं है। लेकिन अगर बेसिक्स में ही जब लिंक बन रहा हो, चीज़ें सिखा दी जाए ना, तो बाद में आसानी होती है। राइटिंग एंड रजिस्टर्ड एग्रीमेंट्स मैंने आपको बताया ओरल भी हो सकते हैं, रिटन भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ एग्रीमेंट्स हैं उनका रिटर्न होना लाजमी है। एग्रीमेंट ओरल भी हो सकता है, रिटन भी हो सकता है। कुछ एग्रीमेंट्स हैं जिनका रिटर्न होना लाजमी है। वो एग्रीमेंट्स कौन से हैं? गिफ्ट। किसी को गिफ्ट दिया, क्या पता चलेगा कि गिफ्ट दिया कि वो छीन के ले गया, इसका सबूत क्या होगा? हैं? इन राइटिंग होना चाहिए। अगर आपने किसी को गिफ्ट देना है वो इन राइटिंग होना चाहिए। मेरे जहन में क्या मसला है, कोई स्टूडेंट बता सकता है? मुझे लग रहा है मैंने कोई चीज़ पिछले गलत पढ़ाई। शाबाश शाबाश, हमने तो ये पढ़ा हुआ था कि अगर कंसिडरेशन नहीं है तो एग्रीमेंट वॉइड है, एग्रीमेंट ही नहीं है। गिफ्ट में कंसिडरेशन नहीं होती। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि गिफ्ट दे तो राइटिंग रजिस्टर्ड होना लाजमी है।
सर आपने कल एग्जांपल भी दी थी गिफ्ट होता है उसमें।
लाजमी। अच्छा मैंने एग्जांपल दी थी कल, हाँ शाबाश, मैंने ये बताया था इस रूल की कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, तो गिफ्ट उसकी एक एक्सेप्शन है, ठीक है। बाहर शाबाश, अच्छा आपने कंसेप्ट लिंक किया है। तो कुछ एग्रीमेंट ऐसे हैं जिनका राइटिंग में रजिस्टर्ड होना लाजमी है, उसमें से कौन से एग्रीमेंट है? गिफ्ट है।
ठीक है, बाप की डेथ हुई, उसके नाम पे फर्ज कीजिए एक गाड़ी थी, दो भाई हैं, अब उनमें डिस्प्यूट आ गया, गाड़ी बेच के आधे पैसे तुम्हारे आधे मेरे। अब एक भाई कहता है अब्बा ने मरने से पहले मेरे नाम ये गिफ्ट कर दी थी, मुझे गिफ्ट कर दी थी ये गाड़ी, अब्बा ने मरने से पहले गाड़ी मुझे गिफ्ट कर दी थी। अच्छा, अगर गिफ्ट कर दी थी तो फिर उसी की हो जाएगी, फिर इसका बंटवारा नहीं होगा, लेकिन अगर गिफ्ट की थी तो, तो मुझे बताइए वकील के जज के पास पहुंचेंगे, जज क्या कहेगा?
Yes sir. Right.
Writing में कुछ है तो लेके आओ, चाहे जबानी कलामी किया भी हो, गिफ्ट का एग्रीमेंट, हाँ वसीयत भी हो सकते हैं, राइटिंग में अगर किया हुआ है तो फिर लेके आओ, अगर तो राइटिंग में होगा तो फिर ये गिफ्ट का एग्रीमेंट वैलिड है, वरना नहीं। आगे चले, टाइम बार्ड डेट। डेट का मतलब क्या होता है? किसी को पैसे देना उधार। टाइम बार्ड का मतलब क्या है? जिसका टाइम गुजर जाए। आप में से कोई स्टूडेंट क्लास में ऐसा है जिसने किसी को उधार दिया हुआ है? किसी को, शाबाश शाबाश, आपने वो उधार, चले हम नहीं पूछते किसको दिया था, कब दिया था, क्यों दिया था, नहीं, सिर्फ एक चीज पूछना है, क्या कब दिया था उधार? दो साल हो गए हैं, आपके पास एक साल का और टाइम है। तीन साल जब आप लोन देना किसी को उधार तो उसकी ड्यू डेट के तीन साल के अंदर अंदर रिकवर करवा सकते हैं लीगली। तीन साल के बाद तो आप लीगली भी रिकवर नहीं करवा सकते। ऐसे डेट को कहते हैं time barred debt. Time barred debt ऐसा होता है जिसकी ड्यू डेट को तीन साल गुजर चुके हों, जिसकी ड्यू डेट को कितने साल गुजर चुके हों? तीन साल। टाइम बार्ड डेट क्या होता है? ऐसा डेट जिसकी डेट को, ड्यू डेट को तीन साल गुजर चुके हों। आप तीन साल के अंदर अंदर तो एक्शन ले सकते हैं उस बंदे के खिलाफ, तीन साल के बाद नहीं। इन भाईजान ने मेरे से पांच लाख रुपए उधार लिए, मैंने कहा ऐसा करो मुझे चेक लिख दो ड्यू डेट का। इन्होंने एक जनवरी दो हज़ार बीस का चेक लिख दिया। मैं वो चेक एक जनवरी दो हज़ार बीस को मैंने पूछा पैसे भाई, इन्होंने कहा सर अभी नहीं, इंतजार कर लें। मैं एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक इंतजार किया एक साल, उन्होंने पेमेंट नहीं की। मैं इनके खिलाफ लीगल एक्शन ले सकता हूँ क्या? अभी ले सकता हूँ। एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक किया, चेक दिखा के ना इसके खिलाफ लीगल एक्शन ले सकता हूँ। दो साल इंतजार किया, इन्होंने पेमेंट नहीं की, क्या अभी लीगल एक्शन ले सकता हूँ? तीन साल, एक जनवरी दो हज़ार तेईस आ गई, तीन साल गुजर गए, इन्होंने पेमेंट नहीं। तीन साल गुजरने के बाद याद रखें मैं इस चेक की बेस पे ये जो डेट है मेरा इसे लीगली रिकवर नहीं कर सकता। इसको बोलते हैं डेट टाइम बार्ड हो गया। लॉ ये कहता है अगर आपने तीन साल तक किसी पार्टी के खिलाफ एक्शन नहीं ना लिया जिसने आपके पैसे देने थे, तो तीन साल के बाद भी नहीं ले सकते, बाद में भी सोए रहे। तो किसी को डेट दिया और लोन दिया, मैक्सिमम कितने साल के अंदर रिकवरी करा लेनी है? ड्यू डेट से तीन साल, डेट देने के तीन साल नहीं। जैसे अगर मैंने इनको पैसे दिए, उन्होंने कहा सर दस साल के बाद वापस करूंगा जब मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाऊंगा, तो मैं जो तीन साल काउंट होंगे आज की डेट से नहीं होंगे, साल के बाद से, ड्यू डेट के बाद से तीन साल। टाइम, टाइम बार्ड हो गया डेट, फिर लीगली रिकवर नहीं हो सकता। फिर अब उसका अपनी मर्जी है, वो चाहे तो दे दे, चाहे ना दे, मैं उसके खिलाफ लीगल एक्शन। ये टाइम बार्ड डेट बार बार आएगी टर्म, इसको नोट कर लें। टाइम बार्ड डेट ऐसा डेट जिसका टाइम गुजर चुका है, और कितना टाइम है?
ड्यू डेट के बाद तीन, शाबाश, कौन था ड्यू डेट के बाद तीन साल? शाबाश, ड्यू डेट के बाद तीन साल। आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट, दो पार्टीज के दरमियान झगड़ा हो गया, दो तरीके हैं सुलझान, तीन तरीके हैं, तीन तरीके। एक तो बेहतरीन तरीका है, बेहतरीन तरीका है, क्या भला, माफ कर दें, माफ कर, बेहतरीन तरीका, नहीं सच में बेहतरीन तरीका है, झगड़ा हो जाए लेकिन बहुत मुश्किल है, इसीलिए हम थोड़े आसान तरीकों की तरफ आते हैं। आर्बिट झगड़ा हुआ किसी के साथ, दो तरीके मजीद, क्या, एक कोर्ट में जाके उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए, कोर्ट में उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए, फिर उधर वकील होगा हमारा, उधर वकील होगा दूसरी पार्टी का, और फिर उसके बाद क्या होगा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। आप हाथ जोड़ के वकील को कहेंगे भाई केस खत्म भी कर दे, वो कहेगा नहीं केस शुरू आपकी मर्जी से होते हैं, खत्म हमारी मर्जी से होते हैं, अगली पेशी के लिए पैसे निकालें फीस। दूसरा तरीका है लीगल सिस्टम, ट्रेडिशनल, इसमें टाइम ज़्यादा लगता है और कॉस्ट ज़्यादा लगती है, इसीलिए इसके अल्टरनेट एक तीसरा सिस्टम है जिसका एक उर्फ आम में नाम क्या है, पंचायत। पंचायत स्टाइल में किसी आर्बिट्रेटर को इंगेज किया जाए, किसी आर्बिट्रेटर के पास पहुंच जाते हैं। या आप देखेंगे अक्सर जो मार्केट्स होती है ना, हफीज सेंटर है लाहौर में जैसे, या ये हॉल रोड है, इसमें उनकी एक तंजीम होती है एक बार, और उनका एक बाकायदा जो डिस्प्यूट होता है ना दुकानदारों के एक दूसरे के साथ या कस्टमर दुकान, इनको मार्केट के अंदर ही रिजॉल्व करने के लिए उन्होंने आर्बिट्रेटर बनाए होते हैं, अरेंजमेंट की होती है, ठीक है। वो एक दफ़ा मैं गया, मुझे कोई मसला हुआ, उनका हफीज सेंटर सबसे ऊपर छत पे पहुंच जाओ, उधर ऑफिस बना हुआ, उधर जाके कंप्लेन कर लो। तो आर्बिट्रेट, इसका फायदा क्या होता है भला, कि टाइम भी प्रॉपर लीगल, जो ट्रेडिशनल लीगल सिस्टम से जान छूट जाती है। ये पंचायत आर्ब उसमें जो बंदा सुलह करवाता है ना, फिर दोनों जिनका झगड़ा हुआ था उसे कहते हैं आर्बिट्रेटर। वो कहता है जो आर्बिट्रेटर फैसला, अच्छा लॉ भी, इवन हमारा जुडिशियल सिस्टम भी आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट को इनकरेज करता है। गेस कर सकते हैं क्यों? हालांकि एक तरह से उनके कंपेटिटर है, इसकी वजह से उनके ऊपर बर्डन कम हो जाता है, जो ज्यादा केसेस है वो बाहर ही सॉल्व हो जाते हैं, हमारी अदालतों के ऊपर बर्डन कम हो जाता है, तो वो भी इसको इनकरेज करते हैं।
उसके भी टाइम
लेकिन कहते हैं कि जिस जब आर्बिट्रेटर फैसला करेगा ना, जो पार्टी का जो भी एग्रीमेंट हो उसका रिटर्न में होना जरूरी है। जो पार्टी पहले ही झगड़ा करके आपके पास पहुंची है, जबानी कलामी चीजें तय करवाएंगे तो वो तो फिर बाद में और झगड़े का बायस होंगी। तो ये तीन एग्रीमेंट है, इनका रिटर्न होना, कौन कौन से एग्रीमेंट्स का रिटर्न होना जरूरी है? गिफ्ट हो गया, टाइम बार डेट हो गया, आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट।
सर उसकी रजिस्ट्रेशन का क्या प्रोसेस है?
हाँ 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 हाँ, कुछ को रजिस्टर भी करवाना पड़ता है।
रिटर्न तो होने चाहिए उनको कहीं पे रजिस्टर भी करवाना।
रजिस्टर कहाँ कराना पड़ता है इसको छोड़ा, कभी बाजू का रजिस्टर कराना पड़ता है। हाँ, जैसे प्रॉपर्टी होती है ना, उसको रजिस्टर करवाना होता है। टाइम बार्ड का करना क्या है, देखें हाँ टाइम बार डेट है ना, टाइम बार डेट क्या होता है ये आपको समझ आ गई?
सर ड्यू डेट के बाद
मैंने इन भाईजान को लोन दिया था, तीन साल गुजर गए, मैं इनसे लीगली रिकवर करवा सकता हूँ? नहीं।
अगर राइटिंग में हो तो।
अच्छा अच्छा आप सुन लें, चार साल गुजर गए, पाँच साल गुजर गए, एक दिन ये परेशान मेरे पास आए, मैंने इनसे पूछा क्या हुआ, आप तो वही हो ना जिससे जिससे मेरे पाँच लाख रुपए देने थे, हैं? जैसे ही मुझे ये नज़र आए तो मैंने इनसे कहा भाई पाँच लाख रुपए देने थे, पाँच साल हो गए हैं, लेकिन अब तो मैं आपके खिलाफ लीगल एक्शन नहीं ले सकता। उन्होंने कहा सर आप लीगल एक्शन नहीं ले सकते, लेकिन मैं रात को सोया था, रात में मुझे दोज़ख का नज़ारा हुआ, मैं डर गया, मैं आके अभी तो मेरे पास नहीं है लेकिन मैं वादा करता हूँ आपके पैसे वापस कर दूंगा। ये जो है ना agreement to pay time bound debt, agreement to pay, मैंने कहा अच्छा वादा तो पहले भी किया था लेकिन तुम भूल गए थे, तुम भूलने पैसे अदा करने, तुम भूलने के आदी हो। इस बार जो टाइम बार डेट पे करने का प्रॉमिस कर रहे हो ना, ये रिटर्न फॉर्म में होगा। इस प्रॉमिस का रिटर्न फॉर्म में होना जरूरी है, सिंपल डेट का रिटर्न फॉर्म में होना जरूरी नहीं है। वो रिटर्न भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है, लेकिन अगर कोई उसको रीपे ना करे, तीन साल गुजर जाएं, फिर उसके बाद जब वो वादा करे ना रीपे करने का, तो हम उसे कहेंगे भाई पहले भी तुम भूल गए थे, अब भी भूल सकते हो, इसलिए अब जो वादा होगा वो रिटर्न होगा। भैया
इसमें भी तीन साल की शर्त लगेगी।
नहीं नहीं, अब वो जो एग्रीमेंट है उसके ऊपर तीन साल की शर्त है।
सर तो पहले बिल्कुल इनिशियल एग्रीमेंट
सर अगर लोन हम किसी को दे और ये सिलेक्ट ना हो गया टाइम कितना है उसका, फिर उसकी टाइम बार डेट की डेट कब से स्टार्ट होगी या पहले टाइम के हिसाब से रखा जाएगा?
जी जी हाँ हाँ, इसमें इसका आंसर लॉ ने नहीं दिया हुआ। क्वेश्चन इनका ये है कि अगर किसी को लोन दिया उसके साथ ड्यू डेट तय ही नहीं की तो फिर तीन साल कहां से स्टार्ट करेगा? लॉ ने इसका जवाब नहीं दिया हुआ। मेरा ख्याल है इसमें वो रीजनेबल वाला रूल लगेगा कि रीजनेबल पीरियड जब गुजर जाएगा तब उसके बाद ड्यू डेट। अब रीजनेबल पीरियड कितना होगा ये केस टू केस वेरी करता है। चलिए ये पॉइंट सारे हो गए।
सर लीगल प्रोसीडिंग के अंदर सर आपने एग्जांपल दी थी खून के अंदर खराबी आ जाएगी तो कोई भी ना लीगल एक्शन नहीं ले सकता। सर अगर वो रिटन फॉर्म में लिख के दे दे कि मैं आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं लूंगा, उसके अलावा फिर भी ले सकता है?
जी बिल्कुल, अगर, अगर फर्ज कीजिए कि agreement instant of legal proceeding में पार्टी आपस में एग्री कर भी लें कि वो एक दूसरे के खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं करेंगी, रिटर्न फॉर्म में एग्री कर भी ले, स्टिल वो एक दूसरे के खिलाफ एक्शन कर सकती हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। फर्ज कीजिए मैं भाईजान के साथ एग्रीमेंट कर लेता हूँ, भाईजान मेरे साथ वादा कीजिए, आपने एडमिशन तो ले लिया है, मैं आपको जैसा भी पढ़ाऊँ, अच्छा पढ़ाऊँ बुरा पढ़ाऊँ, आपका रिजल्ट जो मर्जी आए, आप मेरे खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं लेंगे। जो हमारी टर्म एंड कंडीशन एग्री हुई है एडमिशन फॉर्म पे, मैं चाहे उसकी खिलाफ वर्जी करूँ, ठीक है, मैंने चाहे आपके साथ एग्री किया है कि तीस जुलाई को सिलेबस खत्म करूंगा, लेकिन मैं चाहे तीस अगस्त का करूं, चाहे मैं तीस सितंबर को सिलेबस खत्म करूं, आप मेरे खिलाफ लीगल एक्शन नहीं लेंगे, वादा करें। इन्होंने वादा कर भी लिया, क्या फिर भी लीगल एक्शन ले सकते हैं? यस, ले सकते हैं। जी आगे चल, जी
सर अगर वो रिटन फॉर्म में ना रिकॉर्डेड फॉर्म में हो।
कौन सी, कौन सा कोई खास एग्रीमेंट?
गिफ्ट वाली।
हाँ, गिफ्ट वाला रिटर्न फॉर्म में होना जरूरी। अगर रिटर्न फॉर्म में नहीं है, जबानी कलामी है, व्हाट्सएप नोट, वॉइस नोट है, तो वैलिड नहीं है, चाहे गवाह क्यों ना हो। रिटर्न होना जरूरी मतलब रिटर्न होना जरूरी है, चाहे जबानी के दस हजार गवाह हो, रिटर्न होना। एक और कंडीशन भी होना जरूरी है, वो बाद में पढ़ेंगे।
जो आपने गाड़ी वाली एग्जांपल दी थी, उसने कहा था कि मुझे गिफ्ट कर दी वो बाद में रिटर्न कर लेते।
हाँ जी, बाद में रिटर्न करना, यानी बा, बाप के मरने के बाद कैसे करेगा रिटर्न?
यस सर।
साइन, बाप साइन कैसे करेगा उसके ऊपर?
पहले तो आता है सर, उसका क्या करते हैं?
नहीं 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 नहीं, वो पकड़ा जाएगा, पकड़ा जाएगा, पकड़ा जाएगा। आगे चलते हैं। टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट के कितनी टाइप्स हैं? जी मेरे भाई क्वेश्चन। गिफ्ट में
रीपेमेंट ऑफ लोन में अगर डेट ना बताए कि मैं आपको वापस कर दूँगा।
हाँ, रीपेमेंट ऑफ लोन में डेट ना बताए वापस कब करेगा, तो ये अनसर्टेनिटी में आ सकता है। नहीं, इसमें रीजनेबल टाइम वाला रूल लगेगा, इसमें रीजनेबल टाइम वाला। देखिए, कोई चीज मेंशन ना ना हो, मेंशन ही ना हो, उसमें रीजनेबल वाला रूल लगता है। कोई चीज मेंशन हो लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट हो रही हो, उसमें अनसर्टेनिटी वाला रूल लगेगा। जैसे मैंने इनके साथ एग्री किया ही नहीं कि ये किताब कितने में बेचूँगा, ठीक है, इसमें रीजनेबल वाला रूल लगेगा। लेकिन अगर मैंने कहा मैं पाँच सौ में बेचूँगा या हजार में बेचूँगा, इसमें अनसर्टेनिटी वाला रूल लगेगा। टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तीन तरह के contract, valid, void, voidable. Valid कौन सा?
जो एनफोर्सेबल
जो इन्फोर्सेबल है, जिसकी बेस पे लीगल एक्शन लिए जा सकते हैं। वॉइड कौन सा? जो फारिग है, जिसकी बेस पे लीगल एक्शन पार्टीज नहीं ले सकती। और वॉइडेबल कौन सा है?
जो enforceable by
जिसकी बेस पे लीगल एक्शन लिया जा सकता है लेकिन at the option of one party, जो एग्रीड होगी। यानी ये है enforceable, not enforceable, enforceable at option of agreed party.
और ये
Enforceable by law okay, not enforceable by law okay, voidable में enforceable at option of agreed party. अच्छा, अब इसमें एग्जांपल्स को समझ लीजिए, एग्जांपल्स के साथ बता रहा हूं आपको वाइडेबल कॉन्ट्रैक्ट कौन सा है। बाद में ये एग्जांपल आएँगे ना तो मैं आपसे पूछूँगा ये कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है, तो आपने कौन सा कॉन्ट्रैक्ट बताना है, वाइड।
वाइड
पहले when consent is not free, अगली एग्जांपल ध्यान से सुनिएगा, ये तो समझ आ गई ना कंसेंट not, तो ये एग्रीमेंट वाइडेबल है किसकी ऑप्शन पे? अगली एग्जांपल, गुड्स आर सर्विसेज, इसमें गुड्स को ध्यान में रखें, सर्विसेज का रूल भी लगता है इसमें। Goods, goods not delivered on specified time, on specified time, तो कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा? वाइड। हमने दर्जी को कपड़े दिए, हमने कहा भाई सी के चाँद रात को वापस कर देना, तय पाया ये।
तय पाया ये, पैसे भी तय पाए। चाँद रात को दर्जी ने गुड्स को डिलीवर नहीं किया, उसने कहा सर चार दिन के बाद ले आई, ले, ले जाइएगा। तो अब ये क्या हमारे लिए उसको ये कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर अमल करना कि चार दिन बाद जाना, उसके पैसे उसको देना और अपना सूट वापस ले आना, ये हमारे ऊपर बाइंडिंग है नहीं है। ये कॉन्ट्रैक्ट वाइडेबल हो गया। किसकी ऑप्शन पे? एट the option of दर्जी कि at the option of customer? Option of customer. जब कोई बंदा चीजें ड्यू डेट के ऊपर डिलीवर ना करे तो हमारी मर्जी, हम बाद में भी ना लें। फिर हम क्या ड्यू डेट के ऊपर तो चाहिए थी, उस तब डिलीवर नहीं की, बाद में हमारे किसी काम की नहीं, ले जाओ इनको भी और ठहर जाओ। सिर्फ ये नहीं चाहिए खुश ना हो जाओ, जाते जाते खुश हो रहे हो भाई, हंस रहे थे, हाँ, कपड़े मिल गए, खुश ना, तुम्हारे खिलाफ हम केस करेंगे, केस करेंगे क्या, जो तुम्हें एडवांस दिया है वो भी वापस लेंगे और जो नुकसान हुआ है हमारा वो भी हर्जाना तुमसे लेंगे, एडवांस भी वापस लेंगे, कपड़ों के पैसे भी वापस लेंगे और हर्जाना भी लेंगे, हमारी ईद खराब की तुमने। तो ये एग्जाम्पल समझ आई? गुड, जब किसी के साथ एग्रीमेंट कर लिया जाए गुड या सर्विसेज किसी डेट में डिलीवर होगी, गुड या सर्विसेज को उस डेट में डिलीवर ना किया जाए तो क्या होगा? अब मुझे जरा सोच के बताइए, अगर मैंने आपके साथ तीस जुलाई की डेट एग्री की है कि मैं सर्विसेज आपको डिलीवर करूँगा तीस ता-, तीस तारीख, तीस जुलाई, और मैं जाके तीस अगस्त को डिलीवर करूँ, सिलेबस कंप्लीट करूँ तीस, आपके पास क्या कानूनी चाराजोई का हक है? हैं? कॉन्ट्रैक्ट वाइडेबल है ना? अच्छा, चाहे तो आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, आप कहें चलो ठीक है सर तीस जुलाई को कर लेते, मैंने कौन सा रिवीजन कर लेनी पढ़ना था, पेपर तो इसी तैयारी के साथ देना था, चलो अच्छा है, ताज़ा ताज़ा सिलेबस खत्म हुआ है, कुछ ना कुछ चीज़ें ज़हन में आएँगी, परसों जाके पेपर देंगे।
करें। एक्सेप्ट करें।
अगर आप इस तरह सोचते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट को आप इन्फोर्स भी आप कहें ठीक है, कैंसिल नहीं करते। लेकिन अगर आप कहें सर आपने पढ़ाया, आप रिवीजन कब करनी है, हमारी रिवीजन ही नहीं हुई, तैयारी नहीं सही हुई, बल्कि दूसरे सब आपकी क्लासेस चल रही थी आखिरी महीने में, हमारे तो दूसरे सब्जेक्ट भी इफेक्ट हो गए हैं इससे, हम तो आपके खिलाफ केस करेंगे। क्या आप कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करके मेरे खिलाफ केस कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। कैश का अगर रिटर्न में है तो, नहीं जबानी कलामी भी है तो भी कर, क्या? क्योंकि हर एग्रीमेंट का रिटर्न होना जरूरी नहीं है, सिर्फ इन तीन एग्रीमेंट्स का रिटर्न होना जरूरी है।
अगर आप साइन करवा लेंगे आप लीगल एक्शन नहीं ले सकते।
अगर मैं साइन करा लूं लीगल एक्शन, आप फिर भी लीगल एक्शन ले सकते हैं, मजे की बात
जो कंपनी होती है गाड़ी डिलीवर करती है, वो भी टाइम होता है दो माह का या जो भी होता है, वो साइन करवा लेते हैं कि इसके बाद भी एक्शन नहीं ले सकते, तो ये लीगल एक्शन ये लोग कहते हैं कि मेरे पास
नहीं, वो, वो फिर भी कर सकते हैं। नहीं नहीं नहीं, आपका वकील के पास जाकर वकील आपको देखा कैसे रास्ते दिखाता। अच्छा, ये, ये है, ये है कस्टमर के पॉइंट, दर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्री हुआ चांद रात को कपड़े देगा, चांद रात को उसने कपड़े सी दिए, हमें फोन किया आके ले जाओ, हमने उसको एक्सेप्ट, हमारे घर आया, सर ये लीजिए कपड़े, हमने कहा हमने कपड़े नहीं लेने, बाद में हमें कोई अच्छे नजर आ गए हमने वो खरीद लिया, कपड़े नहीं लेने। अब इस केस में अब एग्रीड पार्टी कौन है भला? अब दर्जी, अब हम नहीं एग्रीड पार्टी, अभी भी ये कॉन्ट्रैक्ट वाइडेबल है, लेकिन अब किसकी ऑप्शन पे? दर्जी की ऑप्शन पे। दर्जी चाहे तो कहे अच्छा सर ठीक है ये छोटी थी बड़ी ईद पे आ जाइएगा, बड़ी ईद का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, लेकिन यानी बाद में, लेकिन अगर चाहे तो उस कॉन्ट्रैक्ट को खत्म करके आपके खिलाफ केस कर सकता है किस चीज का, कि उसे उसके पैसे सिलाई के दिए जाए। ये दोनों एग्जाम्पल सिचुएशन एक ही है, पार्टी का फर्क है, इसमें एग्रीड पार्टी कुछ और है। ए-, एक मिनट ठहरे, बल्कि लॉ की लैंग्वेज में आपको बताता हूँ। इसमें एग्रीड पार्टी है प्रोमिजी, प्रोमिजी, और इसमें एग्रीड पार्टी है प्रोमिजर। सही कह रहा हूँ ना? हाँ ठीक है, मतलब चले प्रोमिजर अपने को गोली मारे, पार्टीज का फर्क है, इसमें ए है और इसमें दूसरे एंगल बी। इसमें जिसने गुड्स प्रोवाइड करनी थी नहीं की, वो एग्री, वो डिफॉल्ट पार्टी है और दूसरी पार्टी एग्रीव्ड है। और इसमें फॉल्टी पार्टी कौन है? जिसने चीजें रिसीव करनी थी नहीं की, वो फॉल्टी पार्टी है और दूसरी पार्टी। मैं क्लियर हुआ? अच्छा, वाइड में दो टर्म्स हैं, एक वाइडेबल वाइड एग्रीमेंट है, एक वाइड कॉन्ट्रैक्ट है। कोई स्टूडेंट फर्क बता सकता है दोनों में?
वाइड
वाइड एग्रीमेंट तो पहले दिन से ही वाइड एग्रीमेंट वाइड है, वाइड कॉन्ट्रैक्ट जो पहले वैलिड था कॉन्ट्रैक्ट बाद में वाइड हुआ। वाइड एग्रीमेंट की क्या एग्जांपल है? Agreement to do impossible things, पहले दिन से ही वाइड है, उसे क्या कहेंगे? Void agreement. और अगर फर्ज कीजिए कोई ऐसा एग्रीमेंट था जो पहले वैलिड था बाद में वाइड हुआ, यानी राइस की इंपोर्ट करनी थी, पहले गवर्नमेंट ने ज्यादा दी हुई थी, उसको वैलिड, बाद में गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया, तो वो क्या, वो वाइड कॉन्ट्रैक्ट होगा।
वाइड
क्लियर? अच्छा, एक चीज ध्यान में रख लें, आपने इसको सिर्फ एक एग्जांपल के तौर पे याद करना है, कंसेप्ट को पढ़ते हुए अगर आपसे स्पेसिफिकली कोई पूछे ना वाइड एग्रीमेंट और वाइड कॉन्ट्रैक्ट में फर्क है, फिर आपने ये फर्क बताना है। नॉर्मली लॉ को लिखते हुए, केस स्टडीज को सॉल्व करते हुए आप एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट का वर्ड इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। टेक्निकली एग्रीमेंट में और कॉन्ट्रैक्ट में फर्क है, टेक्निकली वाइड एग्रीमेंट और वाइड कॉन्ट्रैक्ट में फर्क है, लेकिन इतने बारीक फर्क हम तब बताते हैं जब एग्जामिनर पूछे। अगर सिंपल कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, तो आपने लिखना है दिस एग्रीमेंट इज वाइड, आप सोच रहे हैं दिस एग्रीमेंट इज वाइड लिखूं कि दिस कॉन्ट्रैक्ट इज वाइड लिखूं, केस स्टडी में सोच रहे हैं तो आप टाइम जाया करें, आप जो मर्जी लिख दें वो सही होगा। केस स्टडी में या कंसेप्ट लिखते हुए एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट की टर्म्स को इंटरचेंजेबली यूज कर सकते, लेकिन जब आपसे एग्जामिनर क्लियरली पूछे कि what is the difference between agreement and contract, what, तो फिर उसको फर्क बताना है। जब एग्जामिनर स्पेसिफिकली पूछे what is the difference between void agreement and void contract, तब डिफरेंस बताना है, वरना आम लॉ लिखते हुए केस स्टडी सॉल्व करते हुए आप इन टर्म्स को इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। समझ आ रही है ये बात?
सर वाइड एग्रीमेंट और वाइड कॉन्ट्रैक्ट में ये नहीं हो सकता कि एग्रीमेंट जब इस इन्फोर्सेबल बाय लॉ होता है तो तब वो कॉन्ट्रैक्ट बनता है। सर हमने पिछले चैप्टर में तो यही पढ़ा था।
नहीं नहीं, वो था, देखें एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट में फर्क था वो, ठीक है, वो एग्री-, ये वाइड एग्रीमेंट और वाइड कॉन्ट्रैक्ट है जी। आ, क्लियर हो गया। अच्छा, आपकी होम असाइनमेंट, ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव 1 था कि 2 था? 1 और 2, हाँ 1 और 2 के एंड पे जो क्वेश्चन है वो आपकी होम असाइनमेंट है, आपने रिटर्न फॉर्म में करके आने हैं।
सर
ये मंडे को मैं चेक करूंगा और फिर उसके बाद आगे चलेंगे, क्वेश्चन डिस्कस भी करेंगे।
सर हमें इसका फॉर्मेट बता दें कि आपने क्या।
आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज। केस।